ToppersLane के प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। तो आज की चर्चा का विषय है, medical स्टूडेंट अब लेंगे CharakShapath. चलिए जानते हैं चर्चा में क्यों, क्या है CharakShapath. राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग एनएमसी। चलिए जानते हैं चर्चा में क्यों। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग एनएमसी ने घोषणा की है कि medical के छात्र अब हिप्पोक्रेटिक शपथ की बजाय महर्षि CharakShapath लेंगे। इसकी शुरुआत देश में एमबीबीएस छात्रों के मौजूदा बैच से होगी। हिप्पोक्रेटिक शपथ नए medical स्नातकों के लिए एक नैतिक संहिता है, जिसके बारे में माना जाता है कि इसे प्राचीन यूनानी चिकित्सक हिप्पोक्रेट्स ने लिखा था। चलिए जानते हैं क्या है CharakShapath. दीक्षांत समारोह के दौरान चिकित्सा पद्धति के संचालन के लिए एक मार्गदर्शक के रूप में शपथ ली जाती है। यह शपथ महर्षि चरक की लिखी पुस्तक CharakaSamhita से ली गई है। महर्षि चरक को दुनिया में सबसे प्राचीन कही जाने वाली आयुर्वेद चिकित्सा पद्धति का शीर्ष विशेषज्ञ माना जाता है। इस शपथ में मरीज का अपनी क्षमता के अनुसार सबसे अच्छा इलाज करने और अन्य बातों के साथ मरीज की गोपनीयता की रक्षा करना भी शामिल है। चलिए जानते हैं क्या है राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग एनएमसी के बारे में। इसका गठन राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग अधिनियम 2019 के जरिए किया गया। इसका उद्देश्य गुणवत्तापूर्ण और सस्ती चिकित्सा शिक्षा तक पहुंच में सुधार करना और देश के सभी हिस्सों में पर्याप्त चिकित्सा पेशेवरों की उपलब्धता सुनिश्चित करना है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।